बीते दिनों हो रही बारिश से बाजरा की फसल को नुकसान हो रहा है, जिससे इसकी कीमतों में आ रही गिरावट थम सकती है। बीते 2 महीने से बाजरा की कीमतों में गिरावट देखी जा रही थी, क्योंकि इस खरीफ सीजन में बुआई ज़्यादा होने से इसका उत्पादन बढ़ने का अनुमान है। सरकारी आंकड़ों के मुताबिक इस साल 69,89,000 हेक्टेयर में बाजरा की बुआई हुई है, जो पिछले खरीफ सीजन में 63,29,000 हेक्टेयर में बुआई से 10.42% ज़्यादा है। सरकार ने इस साल 97,50,000 टन बाजरा का उत्पादन का अनुमान लगाया है, जो पिछले साल के उत्पादन 96,20,000 टन से 1.35% ज़्यादा है। लेकिन कारोबारियों के मुताबिक बाजरा उत्पादन में 8% वृद्धि हो सकती है। हालांकि बारिश से हुए नुकसान के कारण अब इस वृद्धि में 1 से 2% की कमी संभव है। मिली जानकारी के मुताबिक हरियाणा, उत्तर प्रदेश और राजस्थान के कुछ बाजरा उत्पादक इलाकों में लगातार बारिश से इसकी फसल को नुकसान हुआ है, जिससे बाजरा उत्पादन अनुमान में 1 से 2% की कमी भी आ सकती है और इस साल बाजरा उत्पादन 8% बढ़ने का अनुमान लगाया गया है। दरअसल बाजरा की बुआई अच्छी होने से इसके दाम लगातार गिर रहे थे। पिछले महीने की तुलना में इस महीने मंडियों में भाव 200 रुपये घटकर 1750 से 1800 रुपये क्विंटल पर पहुंच चुके हैं। पहले आवक जोर पकड़ने पर भाव और भी गिरने की संभावना जताई गई है, लेकिन अब बारिश के कारण बाजरा की कीमतों में गिरावट थम सकती है। साथ ही निचले स्तर पर मांग बढ़ने से अगले महीने तक भाव 100 से 150 रुपए क्विंटल भी सुधर सकते हैं। मक्के की नई आवक में देरी और यह बाजरा से काफी महंगा है, इसलिए पोल्ट्री फीड में बाजरा की मांग में इसकी कीमतों में सुधार को बल मिल सकता है। राजस्थान के बाजरा कारोबारियों का कहना है कि बारिश से बाजरा काला पड़ रहा है। उत्पादन में कमी पर अभी कुछ कहना जल्दबाजी होगी, लेकिन बारिश का बाजरा की फसल पर नकारात्मक असर से इसकी कीमतों में आ रही गिरावट थम सकती है। फिलहाल इसके भाव 50 से 60 रुपए की घटबढ़ के साथ 1700 से 1800 रुपए प्रति क्विंटल के दायरे में बने रहने की संभावना है। ज्यादा बुआई को देखते हुए नुकसान के बावजूद इस साल ज्यादा बाजरा पैदा होगा। राजस्थान की मंडियों में इस महीने अब तक 58 से 60 हजार टन बाजरा की आवक हो चुकी है, जो कि पिछले 6 महीने से 6 से 8 हजार टन के आसपास देखने को मिल रही थी। Bureau report, Market Times TV.